साथियों नमस्कार, बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर अभी हम लोगों के भारतीय संविधान के अनुच्छेद इससे रिलेटेड टॉप फोर्टी क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना सबसे अधिक है। तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का उपयोग अभी तक नहीं हुआ है? तो देखिए अगर आपको इनमें से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं। तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 360 का उपयोग जो है अभी तक नहीं हुआ है, ठीक है। अनुच्छेद 360 क्या है? तो ये वित्तीय आपातकाल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक बार प्रयोग हुआ है और यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो देखिए इसका वर्णन जो है ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में किया गया है, ठीक है। इसके अलावा अनुच्छेद तीन सौ बावन जो है ये राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में बताता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 85 के अंतर्गत जो है ये राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चार है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124 के अंतर्गत जो है ये सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाने का प्रावधान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह बताया गया है कि राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 143 में यह बताया गया है कि राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में जो है ये निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है, ठीक है। इसके अलावा निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए निर्वाचन आयोग की जो स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को हुई थी, ठीक है। और निर्वाचन आयोग की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है?
तो ये राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सात है, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत जो है ये भारतीय संविधान में चौवालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत जो है ये भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के पद के बारे में बताया गया है? तो देखिए राष्ट्रपति के पद के बारे में ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद बावन में बताया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद है मौलिक अधिकार के अंतर्गत बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौबीस जो है ये मौलिक अधिकारों के अंतर्गत बच्चों के शोषण से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दस है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति के बारे में बताया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 में जो है ये नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा की नियुक्ति के बारे में बताया गया है, ठीक है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? तो देखिए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा की नियुक्ति जो है ये राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था की गई है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतीस में जो है ये अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था की गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह बताया गया है कि भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बत्तीस में यह बताया गया है कि भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय है ये नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में जो है ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान दिया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में जो है ये उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा भारत के जो उप सॉरी भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं ये अपना त्याग पत्र किसे प्रस्तुत करते हैं? तो देखिए भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं ये अपना त्याग पत्र ये उपराष्ट्रपति को प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में बताया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस ए में जो है ये प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में बताया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति के बारे में बताया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में जो है ये भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति के बारे में बताया गया है, ठीक है। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? तो देखिए भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति जो है ये राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद सत्रह जो है ये अस्पृश्यता यानी छुआछूत का उन्मूलन करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना का प्रावधान है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ बारह जो है ये नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना का प्रावधान है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, राज्य विधान सभाओं में एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतीस में जो है ये राज्य विधानसभाओं में एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए प्रावधान दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा राष्ट्रपति लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्य मनोनीत करते हैं? तो देखिए राष्ट्रपति लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के ये दो सदस्य मनोनीत करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बीस है, लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकतीस में जो है ये लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए प्रावधान दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान दिया गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी तथा देवनागरी होगी? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 में यह प्रावधान दिया गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी तथा देवनागरी होगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत यह बताया गया है कि अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास निहित है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 248 में यह बताया गया है कि अवशिष्ट शक्तियां ये केंद्र के पास निहित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न पदवी भूषण प्रदान किए जाते हैं? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 18 के अंतर्गत जो है ये भारत सरकार द्वारा भारत रत्न पदवी भूषण प्रदान किए जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में संघ और राज्य के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान दिया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 315 में जो है ये संघ और राज्य के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान दिया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र सरकार राज्य सरकारों को निर्देश दे सकती है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ छप्पन के अंतर्गत जो है ये केंद्र सरकार राज्य सरकारों को निर्देश दे सकती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है। संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत जो है ये एक राज्यों का संघ होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है। संविधान के किस संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में ये भारत को ये राज्यों का संघ कहा गया है। ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकता संबंधित प्रावधान है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में जो है ये नागरिकता संबंधित प्रावधान है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उनतीस है। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेदों द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 12 से 35 तक के द्वारा जो है ये नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीस है।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद को संविधान संशोधन का अधिकार दिया गया है? तो देखिए इसे करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत जो है ये अधिकार दिया गया है, मतलब संसद को संविधान में संशोधन करने का, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इकतीस है। संविधान के किस अनुच्छेद में यह बताया गया है कि संपत्ति का अधिकार संवैधानिक अधिकार है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ ए में जो है यह बताया गया है कि जो संपत्ति का अधिकार है ये संवैधानिक यानी कानूनी अधिकार है, ठीक है। इसके अलावा जो संपत्ति का अधिकार है यह मूल अधिकार से हटाकर संवैधानिक यानी कानूनी अधिकार कब बनाया गया था? तो ये उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा ये कानूनी अधिकार बनाया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 335 में जो है ये अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति के लिए प्रावधान दिया गया है? तो देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में जो है ये राज्य में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति के लिए प्रावधान दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीति से संबंधित है? तो देखिए भारतीय संविधान का अनुच्छेद जो इक्यावन है ये भारत की विदेश नीति से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पैंतीस है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में किसका उपबंध किया गया है? तो देखिए ये तो बता ही चुके हैं कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद सत्रह है ये अस्पृश्यता का उन्मूलन यानी छुआछूत से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है। समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, यह किस अनुच्छेद में है? तो देखिए जो समानता का अधिकार है ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह से अठारह तक में दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है। भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? तो देखिए भारत के राष्ट्रपति के द्वारा जो राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किया जाता है तो ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है।
राज्यों में संवैधानिक तंत्र के असफल होने की स्थिति में राष्ट्रपति शासन का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? तो देखिए, राज्यों में राष्ट्रपति शासन का जो प्रावधान किया गया है तो ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत किया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर वित्तीय आपात की घोषणा राष्ट्रपति करता है? तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटी का निशान है इसे भी ऑन कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.